हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ एक नया प्रोजेक्ट डिस्कस करने वाला हूँ। इस प्रोजेक्ट की लोकेशन है जयपुर, राजस्थान। ये बेसिकली एक क्लस्टर हाउसिंग का प्रोजेक्ट है जिसमें हमने आठ हाउसेस डिज़ाइन किए हैं। इस video में हम उनमें से एक डिज़ाइन डिस्कस करेंगे जिसका प्लॉट एरिया है पच्चीस फीट बाई पैंतालीस फीट। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। आइए बढ़ते हैं मेन video पे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये हमारी ट्रेपेजियम शेप में साइट है। इसका एरिया है चौबीस हज़ार चार सौ स्क्वायर फीट। इसमें लॉन्गेस्ट साइड की जो लेंथ है वो है एक सौ चौरानवे फीट और जो शॉर्टेस्ट साइड है वो है एक सौ चालीस फीट। इसमें हमने सत्ताईस फीट का ऑफसेट दिया है, तो जो रेड पोर्शन में है वो उस साइड पे हमने डिज़ाइन किया हुआ है और जो हमने सत्ताईस फीट का ऑफसेट दिया उसमें आपका रोड और पाथवेज वगैरह आ जाएंगे। आइए बढ़ते हैं ओवरऑल साइट लेआउट पे कि कैसे हमने डिज़ाइन किया है उसे, फिर हम इंडिविजुअल लेआउट पे जाएंगे। तो ये आप साइट का लेआउट देख सकते हैं। इसमें आठ डिफरेंट हाउसेज हैं, इनका डिफरेंट डिफरेंट लेआउट है। तो इसमें जो ये मैं मार्क कर रहा हूँ ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं, बाकी के डिज़ाइंस हम किसी और वीडियोस में डिस्कस करेंगे। तो आइए इस इंडिविजुअल लेआउट पे चलते हैं। अब मेन डिज़ाइन की बात करें तो इसमें आपका ये पच्चीस फीट बाई पैंतालीस फीट का वेस्ट फेसिंग प्लॉट है और इसमें जो मेन एंट्रेंस दिया गया है साइड पे वो है दस फुट बाई नौ इंच का मेन एंट्रेंस है, बड़ा सा एंट्रेंस दिया है हमने। फिर आता है आपका पोर्च एरिया, और पोर्च एरिया में हम जो पार्किंग है, कार के लिए पार्किंग का स्पेस दिया है, उसकी जो डायमेंशन है वो है अठारह फीट बाई दस फुट नौ इंच। उसमें आपका आराम से एक कार आ जाएगा और एक बाइक आ सकती है। और फिर उसके बाद आप देखोगे कि जब हम घर में एंट्री लेते हैं तो इसमें तीन स्टेप्स आते हैं, तो एक एक फीट का लेवल डिफरेंस आ जाता है। और जैसे ही घर में एंट्री करते हैं तो हमें मिलता है लिविंग एरिया और फिर उससे ही अटैच्ड है Dining एरिया और फिर सेमी ओपन किचन एरिया। तो ये पूरा एक कंबाइंड स्पेस बनता है यहाँ पे। और अगर हम लिविंग एरिया की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि एक टीवी कैबिनेट के लिए स्पेस दिया गया है और दो सोफ़ा आपका आराम से आ जाएगा। और लिविंग एरिया और Dining एरिया के कंबाइंड स्पेस की बात करो तो ये बन, बनता है साढ़े पंद्रह फीट बाई उन्नीस फीट का लगभग ये एरिया बनता है। फिर आपका जो किचन एरिया आता है तो किचन में आप देख सकते हो कि आपका जो ट्रायंगल बन रहा है ये आपका ओवन हो गया और फिर ये बेसिन हो गया और ये फ्रिज रखने की जगह। और किचन का जो एरिया दिया है वो काफ़ी सफिशिएंट है, दस फीट बाई तेरह फीट का एरिया दिया हुआ है हमने किचन के लिए। और इन पूरे रूम का जो वेंटिलेशन है उसके लिए, क्योंकि अगल बगल घर के अगल बगल हर तरफ भरा हुआ है, प्लॉट है, दूसरे दूसरे घर हैं, तो हमने यहाँ पे ओपन टू स्काई ओपनिंग की हुई है। तो यहाँ से इस किचन का और लिविंग Dining का वेंटिलेशन हो जाएगा। अब बात करें कॉमन टॉयलेट की, तो यहाँ पे हमने एक पाउडर रूम या उसको आप कॉमन बाथरूम भी बोल सकते हैं वो दिया है, जो कि एज अ कॉमन वॉशरूम की तरह यूज़ होगा। और इसमें आप देख सकते हो तो स्टेयर्स आपकी जाती है ऊपर और इन स्टेयर्स के नीचे आएगा आपका ये पाउडर रूम। अब इस फ्लोर पे जो एक और रूम बचता है वो है आपका मास्टर बेडरूम। हालांकि ये रूम बिल्कुल सामने दिया हुआ है, बट सिंस इसको हमने बिल्कुल एंट्रेंस पे नहीं दिया है तो ये एक प्राइवेसी मेंटेन रखता है। तो इस रूम की बात करें तो इस रूम की जो डायमेंशन है वो है आपकी तेरह फुट नौ इंच इंटू तेरह foot one point five inch. तो ये काफ़ी बड़ा बेडरूम है और इसमें आपको सफिशिएंट वार्डरोब के लिए जगह मिल जाएगी। और टीवी कैबिनेट तो हमने प्लान में से बनाया नहीं है, बट यहाँ पे आपका सफिशिएंट एक बड़ा सा टीवी कैबिनेट आ जाएगा। और इसमें एक ओवरलुकिंग पोर्च की तरफ देखते हुए एक विंडो भी दी हुई है। और बात करें इसमें तो ये अटैच टॉयलेट है इस रूम में, जिसकी डायमेंशन है आठ foot three point five inch into पाँच फुट पाँच इंच। तो और इस रूम की जो बात करें वेंटिलेशन की, तो वेंटिलेशन इसकी रोड साइड से है, तो सफिशिएंट इस रूम, ये काफ़ी बड़ा सा रूम है और इसमें वेल वेंटिलेटेड रूम है। आइए अब बात करते हैं फर्स्ट फ्लोर की। अब जब हम फर्स्ट फ्लोर पे आते हैं तो हमें सबसे पहले ये फ्लोर कटआउट दिखता है। ये फ्लोर कटआउट हमने इसलिए दिया है जिससे ये आपका स्टेयर्स के साथ मिला के और ये फ्लोर कटआउट मिला के एक डबल हाइटेड स्पेस बनता है, तो एक छोटी सी जगह में हमें बड़े स्पेस की फीलिंग आती है। और फिर इसके बाद हम जाएंगे तो हमें सबसे पहले एक हॉल मिलता है। इस हॉल का हमने फंक्शन तो डिफाइन नहीं किया है, बट ये आप मल्टीपर्पज़ हॉल की तरह यूज़ कर सकते हैं। और फिर आते हैं इसमें ऊपर की तरफ देखेंगे तो एक स्टडी रूम किया बनाया हमने, जिसका डायमेंशन है तेरह फीट बाई दस फीट। और इसमें इन इस रूम की और ये हॉल की जो वेंटिलेशन है वो अगेन हमने वही ओपन टू स्काई से रखी है इसकी वेंटिलेशन। और फिर इसमें नीचे की तरफ आते हैं तो आपको दो बेडरूम और मिलते हैं। टॉयलेट के लिए हमने दोनों में अटैच टॉयलेट नहीं दिया है, एक हमने कॉमन टॉयलेट दे दिया है कि आपका स्टडी रूम और बेडरूम का एक कॉमन टॉयलेट हो जाएगा। तो इसमें जो नीचे की तरफ दो बेडरूम आते हैं उसमें एक बेडरूम आपका दस फुट नौ इंच इंटू चौदह इंच चौदह फुट का है और दूसरा बेडरूम जिसमें अटैच टॉयलेट है वो है तेरह foot one point five inch into ग्यारह फुट नौ पॉइंट फाइव इंच का है, जो कि बिल्कुल नीचे के बेडरूम की जितना ही उसका डायमेंशन है। और फिर उसमें बात करें तो जो आपका दूसरा बेडरूम है उसमें आपकी अटैच्ड बालकनी मिलती है, जो कि जिसकी डायमेंशन है दस फुट नौ इंच इंटू आठ फुट के लगभग है। तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है और इसमें आप प्लांटर्स वगैरह भी रख सकते हैं। और बात करें इस दोनों रूम के वेंटिलेशन की, तो वही वेंटिलेशन रोड साइड से ही है, तो वेल वेंटिलेटेड रूम है, इसमें कोई भी वेंटिलेशन की दिक्कत नहीं आती है।
तो ये तो हो गया आपका ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर प्लान। हमने दोनों ही प्लान्स डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन या मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दिया है, आप उस पर पूछ सकते हैं। और इसके जो फसाड का डिज़ाइन है वो मैं थोड़ा विजुअल्स दिखा दूंगा इसके। बाकी क्योंकि ये एक क्लस्टर हाउसिंग प्रोजेक्ट है, इसमें आठ हाउसेज डिज़ाइन है, तो हम एक एक करके सारे प्लान्स डिस्कस करेंगे। मैं सब पे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो जब सब पे वीडियो बन जाएगा तो मैं एक वापस से वीडियो रिलीज़ करूँगा जिसमें सारे फसाड के आपका वॉक थ्रू होगा, तो आप उससे रेफरेंस ले सकते हैं। तो इतना ही था इस वीडियो में, छोटी ही वीडियो मैंने बनाई थी और जल्दी ही हाजिर होंगे नई वीडियो के साथ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जिनको ज़रूरत है उनके साथ शेयर करिए। तो मिलते हैं आपसे जल्द ही नई वीडियो के साथ।